हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका चनल शेयर बजार वितायुष और बात करेंगे इस वीडियो में दोस्तों टाटा मोटर्स के क्यू फोर नंबर्स के बारे में जी हां कंपनी के q4 के नंबर्स अनाउंस हो चुके हैं किस तरह के नतीज़े निकल किया हैं वो हम इस वीडियो में डिसकस्ट करने वाले हैं तो अन्डाटरेंट लिवीडियो काफी important रहे गा जो भी important बाते हैं नंबरस कि वो हम समझेंगे अगर आज बात करें शेयर के तो definitely थोड़ा सा उता चड़ा दिखाता हुआ नजर आ रहा था कभी काफी बढ़िया तेजी थी कभी काफ वापिस गिरावट थी बट overall stock जो है आज करीवन दो रुपे 20 पैसे उपर जाके बंद हुआ क्लोजिंग जो है वो definitely इससे उपर हो सकती है वो अरॉंड 515 के असपस आई है बट आज कह सकते हैं stock में 52 वीक हाई भी लगा है 520 रुपे 50 पैसे का आप खुद देख सकते हैं बट आज जो सबसे इंपॉर्टन फिगर इंपॉर्टन जो फिगर का वेट था वो था कंपनी के Q4 के नंबर्स तो चलिए सबसे पहले बिना किसी देरी के हम यहां पर revenue from operations की कितना company का revenue from operations निकल के आ है यह undoubtedly one of the most important figure है क्योंकि company के revenues में क्या बढ़ोतरी है या फिर गिरावट है यह देख लेते हैं क्योंकि यह बाद ध्यान रखिए numbers को हम discuss करेंगे बाजार के expected numbers से भी अभी तो देखें बाजार के expected numbers से पहले जो company के खुद के numbers निकल के आ है उससे discuss कर लेते हैं फिर बाजार के expectations because अगर expectations से low numbers निकल के आते हैं तो वो अच्छा नहीं होता है तो अगर बात करें सबस्वले company के revenue के उपर तो आप खुद notice कर सकते company के revenue from operation में किस प्रकार की बढ़ोतरी है मतलब company का revenue from operation दोस्तो पिछले साल तक 78,439 करोड के आसपास का था जो अब बढ़के 1,5,932 करोड पे आया जी हां एक लाग करोड के पास दोस्तो company की total revenue जो है वो basically पहुँच चुकी है एक लाग करोड की दोस्तो company ने इस बार यानि पूरे साल के अंदर पूरे साल में 31 मार्च में जो इक quarter आया है इसमें company ने 1,00,00 प्लस करोड की sales जो है वो basically करी है और undoubtedly एक बहुत बढ़िया ग्रोथ आपको देखने को मिल जाएगी previous quarter में company ने करीबन 88,488 करोड का total revenue new post किया था जो अब बढ़के 1,005,009,32 करोड के आशपस आ चुका है तो एक बहुत बढ़िया जंप आपको देखने को मिलेगा यह अगर मैं बात करता हूँ total company की sales की total income जो company के निकल के आई है वो 79,341 करोड थी पिछले साल तक जो अब बढ़के 1,7,509 करोड पे आए तो 80,000 करोड के आशपस से बढ़के 1,7,000 करोड तक पहुचना यह अपने आप में काफी ज्यादा massive दिखता है काफी ज्यादा awesome दिखता है तो numbers काफी बढ़या दिख रहे हैं यह अगर quarter on quarter देखते हैं तो 89,618 करोड का था जो बढ़के 1,7,509 करोड पे पहुच चुका है तो overall growth आपको साफ साफ देखने को मल जाएगी Q on Q basis पे भी और Y o Y basis पे भी तो यह numbers तो शुरुबाती दौर पे काफी बढ़या दिखते हैं लेकिन सबसे important यह है कि company के profitability में क्या कुछ change आया है तो क्या घाटा मोटर्स को काफी लोग घाटा मोटर्स भी कहते हैं तो क्या घाटा मोटर्स अब यहाँ पर मुनाफ़ा मोटर्स हो चुकी है यानि in the sense की टाटा मोटर्स क्या अब profitability में जो पिछले quarter में आई थी जो अब बढ़के company का मुनाफ़ा हो चुका है यानि company अब घाटे से मुनाफ़े में आ चुकी है और अब company ने करीबन 5496 करोड का profit जो है वो report किया है बहुत बढ़िया 5500 करोड हम कह सकते हैं जो company ने इस बार मुनाफ़ा धर्ज किया है और company loss to profit हो चुकी है एक company जो घाटे में थी अब बिलकुल मुनाफ़े में आ चुकी है तो लोग अब घाटा मुटस तो बिलकुल नहीं बुलाएंगे एकर मैं बात करता हूँ पिछले quarter के तो company ने करीबन 3043 करोड का profit दर्ज किया था जो बढ़के 5496 तो एक बढ़िया jump देखने को मुली है company के numbers के अंदर और लगातर देखे जब मैं टाटा मुटस पर वीडियो बनाता था आपको यह कहता था कि समझ यह एक पुरे condition जो है वो definitely हाल फिलाल में company को लेकर अच्छी नहीं है लेकिन अब जब जैसे देखे कोवीड हटा, semi-conductor's की जो shortage थी वहाँ पर relief देखने को मिला तो आप खुद समझ सकते हैं company के numbers में वो दिख रहा है दूसरी बात क्या कि JLR जो company का सबसे ज़ादा मैं कहा सकता हूं challenging business है उसमें भी अब जो आखरे निकल के आ रहे हैं वो definitely positive दिखा रहे है 14.21 रुपीस कमा रही है तो अब कुछ समझ सकते हैं कि 14.21 रुपीस company कमा रही है यह अपना आप में कितना बढ़िया है पिछले quarter था कि almost हम अगर इसको round off भी लेते हैं तो 8 रुपे के आसपास है लेकिन अब 14.20 14.21 यह almost 6 रुपेस से जादा जो EPS है company का एक quarter के अंदर increase हुआ है तो I think एक बहुत ही excellent numbers हम कह सकते है growth oriented numbers हम कह सकते है जो हर पैमाने पर काफी बढ़िया दिखते हैं अब अगर मैं बात करता हूँ segment wise revenue मुझे समझना है और आपको भी समझाना है कि company का segment wise revenue में जो company का सबसे challenging business है JLR का वो किस तरह का कर रहा है तो आपको समझना पड़ेगा कि Jaguar Land Rover अगर बढ़िया करेगा तो बहुत बढ़िया है लेकिन अगर नहीं करेगा तो चीजे दिक्कत में आ जाती है तो अब अगर हम यह बात करते हैं इनके JLR के business के बारे में तो आप खुछ समझ सकते हैं कि पिछले साल तक company ने करीबन यहां से 48,000 करोड का revenue जनरेट किया था कितना 48,000 and 22 करोड अब वो बढ़के 71,463 करोड हो गया है जी हाँ 48,000 करोड से बढ़के 71,463 करोड का सबसका company का revenue अगर वहां से जनरेट हो रहा है कि जेलाज के business ने भी speed पकड़ी है पिछले quarter तक कितना था 58,862 करोड तो undoubtedly company का यह जो पूरा business है यह बढ़िया करना चालू कर दिया है and undoubtedly यहां से जो डिक्कते नजर आ रही थी वो definitely कम नहीं, खतम नहीं हुए लेकिन कम जरूर होती भी नजर आई है because company कुद कहती है कि हम अपने आपको debt free करना चाते है तो क्या वहाँ पर कुछ change आया है because यह हर बार आकड़ा में देखना चाता हूँ कि company कितना अपना करजा कम कर रही है फिर कितना यहां पर इंप्रूव्मेंट देखने को मिल रहा है तो दोस्तो debt to equity के बारे में बात करता हूँ तो debt to equity definitely company ने इस quarter के अंदर काफी बढ़िया किया है because वो पहले 3.13 times के आसपास था अब वो घट के 2.77 times हो गया यानि company के basically debt के अंदर आपको कमी देखने को मिली है पिछले quarter तक यह 3.68 था और undoubtedly एक बात समझिएगा कि company अपना जो अभी Tata Tech का IPO लेके आ रही है इससे massive आपको reduction देखने को मिलेगा debt के अंदर और उस तक के company जो target लगा के चल रही है उससे पहले ही यहाँ पे debt free हो जाए तो यह अपने आप में काफी important आकड़ा है जो company का नजर आ रहा है अब CNBC का पोल लेके CNBC ने पोल किया था और कहा था कि Tata Motors जो है वो करीबन 4685 करोड 4685 करोड का profit दर्च करी के लिए आया कितना है 5407.8 करोड तो undoubtedly जो बात को में बताना चाहता हूँ कि बाजार के expectation से भी अच्छे numbers निकल के आए टाटा मोटर्स के और बाजार जो expect करके चल रहा था उससे तो almost आप कह सकते हैं कि यहाँ पर 800 करोड ना 800 तो नहीं लेकिर 700 करोड से ज़्यादा कि आसपास का company का profitability आया है तो undoubtedly market से भी ज़्यादा बहतर numbers निकल के जो बाजार का expectation था तो undoubtedly यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत fall देखने को मिल सकती है but numbers on average बढ़िया निकल किया है जो बाजार के expectations थी उससे काफी बहतर निकल किया है यह साफ साफ नजर आ रहा है तो आप मंडे को क्या होगा यही आपके definitely दिमाग में question होगा तो देखे एक बात जरूर है कि टाटा मोटर्स ने हाल फ्लाल के अंदर एक बड़ा move दिखा है मतलब अलग सी तीजी देखने को मिली है तो मुझे अक्ता है कि बाजार ने थोड़ा बहुत तो पहले से ही तीजी करके दिखा है मतलब ऐसा निए इसमें कोई डाउट नहीं लेकिन जो बाजार मानके चल रहा था उससे थोड़े बहुत नीचे मार्जिंस निकल के आए तो यह पॉइंट हो सकता है कि जिससे स्टॉक में थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग आजाए क्योंकि अच्छी अच्छा मूब दिखा है टाटा मोटर्स ने हाल फिलाल के अंदर एक महिने में दस परसन अगर स्टॉक इंक्रीज हुआ है बट वरहल मुझे लगता है कि टाटा मोटर्स के अंदर बने रहना चाहिए जो भी इन्वेस्टर्स है नंबर अच्छे निकल के आ रहे होपफुल के अंदर रखें और लॉंग टर्म के लिए रखें मतलब मुझे ताहिए कि जो इवी है वह डिफिनिटली टाटा मोटर्स के लिए बहतर प्ले करेगी और इसलिए बहतर यह करेगा इस वीडियो में इतना है था थैंक्यो फ्रेंड्स वीडियो आप भी अपना व्यू मुझ है कि टाटा मोटर्स के नंबर्स को लेकर